देखिए, बस Magnetic Properties of Material के बारे में बात करने जा रहे हैं, ठीक है। कुछ डेफिनेशंस हैं, <clears throat> उसमें सब में मैग्नेट लगा होगा, तो इसलिए सबका मतलब समझ करके लिखिएगा, ठीक है। हर जगह मैग्नेट लगा होगा, लेकिन हल्का सा शब्द चेंज करेंगे उसका मतलब चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी से रिलेटेड है। एनसीईआरटी में एक पेज में सब कुछ दे दिया उन्होंने, इसलिए में पूरा खानदान है। तो जो इंडिकेशंस हैं वो हमने एनसीईआरटी से यूज़ किए, ठीक है। देखिए, MagnetisingField intensity क्या होती है। नाम से लग रहा है कि किसी भी सब्सटेंस को जो मैग्नेटाइज करे, मैग्नेटाइज करे, कोई सब्सटेंस मैग्नेटाइज हो एक अलग बात है, एक मैग्नेटाइज कर सके उसको कहते हैं MagnetisingField intensity. वो magnetic field, उतना magnetic field जो किसी सब्सटेंस को मैग्नेटाइज कर सकता है, कितनी ताकत से कर सकता है, वो उसकी क्या होती है, MagnetisingField intensity. किसी फील्ड की वो इंटेंसिटी, वो ताकत, कितनी ताकत से वो किसी सब्सटेंस को मैग्नेटाइज कर रही है। इस शब्द का अर्थ समझ में आया? अब इसकी डेफिनेशन लिखिए जरा, लिखिएगा। The ability of magnetizing field, the ability of magnetizing field, ability of magnetizing field to magnetize a material, to magnetize a material medium, the ability of magnetizing field to magnetize a material medium is known as, is known as magnetizing field intensity, magnetizing field intensity और magnetic intensity, magnetic intensity, magnetic intensity and denoted by capital H, and denoted by capital H and given by, given by dash करके जरा समझिएगा फिर लिखिएगा। देखिए, किसी सोलेनाइड में, सोलेनाइड बोले तो जो नहीं जानते समझ लें, कोई भी कॉयल है ये, ये सोलेनाइड कहलाती है। जैसे स्प्रिंग होती है वो एक सोलेनाइड है। किसी सोलेनाइड में अगर करंट फ्लो कराते हैं तो उसके अंदर एक magnetic field क्रिएट होता है, ठीक है। किसकी वजह से होता है? करंट की वजह से होता है ना। तो और जितनी ज़्यादा करंट होगी उतना ही ज़्यादा magnetic field क्रिएट होगा, यानी कि जितनी करंट होगी उतना ही magnetic field होगा। तो अगर I current होगी तो कितना magnetic field होगा?
आई होगा। अब चूंकि एक टर्न हो तो आई लिख दें, इसमें तो बहुत सारे टर्न हैं। अगर per unit length number of turns N है तो कितना magnetic field होगा? एन आई। तो एक्चुअली में ये सोलेनाइड कितनी magnetic field क्रिएट करता है, करता है वो क्या है? एन आई। और उतनी ही ताकत से वो सामने वाले को मैग्नेटाइज कर सकता है। तो इसी को कहते हैं एच बराबर एन आई। समझ में आई बात नहीं आई? जैसे हम एक सोलेनाइड हैं, करंट फ्लो हो रही है, हमने magnetic field क्रिएट किया, यानी टीचिंग फील्ड क्रिएट किया, हमने पढ़ाया, तो जितनी ताकत से हम आपको पढ़ा सकते हैं वो क्या कहलाता है? हमारी फील्ड इंटेंसिटी, ठीक है। लेकिन जिस समय हमको समझा रहे थे आप बगल वाले को लात मार रहे थे, ये मीडियम की परमिबिलिटी हो गई, मीडियम ने डिस्टर्ब कर दिया आपको, ठीक है। अब वो मिस कर गए, बगल वाले पूछ रहे हैं क्या बता रहे रहे, बोले तुम नहीं सुने क्या? बोले तो सुन, जब बता रहे रहे तो ऐसे लात मार रहे रहे, ये गड़बड़ हो गया ना। तो यानी आप कितना मैग्नेटाइज हो गए एक अलग बात है, लेकिन सोलेनाइड कितना मैग्नेटाइज कर सकता है, इतना उसके अंदर magnetic field है ना, तो इतना वो मैग्नेटाइज कर सकता है। देखिए, where I is the current in the solenoid and N is number of turns per unit length. तो ये हो गया magnetising field intensity, समझ में आ गया। नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, magnetising field. सब में मैग्नेटाइजिंग होगा, वो ध्यान से समझिएगा। Magnetising field, magnetising field, देखो ध्यान से, इस सोलेनाइड ने, इधर समझिएगा, इसकी स्प्रिंग में करंट फ्लो हुई, इसकी कॉइल में करंट हुई, कितना magnetic field बना? एन आई बना। जैसे ही magnetic field बाहर निकलता है, मीडियम क्या करता है? टप्पा मारे रहता है, वो उसको कम कर देता है, ठीक है। यानी कि जितना फील्ड आपको मैग्नेटाइज करने के लिए मिला उसको क्या कहेंगे? Magnetising field. जितना फील्ड आपको मैग्नेटाइज कर रहा है, कितना क्रिएट हो रहा है बात की बात है, कितना मैग्नेटाइज कर रहा है वो है magnetising field. डेफिनेशन लिखिए,
सर मैग्नेटाइजिंग
magnetising field है।
मैग्नेटाइजिंग का
तभी तो मैं आपको कन्फ-, ये मैग, तभी, तभी मैं आपको कह रहा हूं भैया डोंट बी कंफ्यूज्ड, हर जगह मैग्नेटाइज होगा। ये मैग्नेटिक इंटेंसिटी थी, magnetising field intensity, उस फील्ड की इंटेंसिटी जितनी थी। अब वो फील्ड कितना मैग्नेटाइज करने के लिए अवेलेबल है वो है magnetising field. कितना magnetic field मैग्नेटाइजिंग करने के लिए अवेलेबल है आपको, उसको कहते हैं। भाई कॉइल ने तो बना दिया है ना ही, लेकिन मीडियम ने कम कर दिया, ठीक है। भाई आप बड़ा दो इलेक्ट्रिक वायर लेके आए, भयंकर उसमें इलेक्ट्रिक फील्ड थी और दूर से इनके लगा दिया मैं भी मार दूंगा, तो ये बड़ा तो इंटेंसिटी है। लेकिन मीडियम ने क्या किया, मीडियम ने उसको कम कर दिया। तो मीडियम ने कम करने के बाद जितना अवेलेबल है, जितना सामने वाले को मैग्नेटाइज करने के लिए, उसको क्या कहते हैं? समझ में? हमने बार बार कहा कि बार बार ये वर्ड आएगा मैग्नेटाइजिंग, तो डोंट गेट कंफ्यूज्ड, ठीक है। तो लिखिएगा इसको थोड़ा सा कहानी से बताएंगे। When a magnetic material, when a magnetic material, ध्यान से लिखिएगा, उसका मतलब समझिएगा। When a magnetic material, magnetic material का मतलब होता है जो मटेरियल मैग्नेटाइज हो सके, नहीं भी हो सकता है ना भाई, आप कितना भी पढ़ाइए, कुछ स्टूडेंट होंगे, जो एक स्टूडेंट ने कहा देखो गुरुजी मैथ हमको आवत नहीं, आप चत्ता मार लो, हम आपका आवत नहीं, मारो मार लो, तो यानी वो, वो मैथमेटिकल मटेरियल नहीं था। अंत में टीचर क्या करेगा, अच्छा तुमको जो समझ है समझो, क्या करे, वो बार बार कहता बहुत मारते हैं, वो मान लो। तो वो मटेरियल जो मैग्नेटाइज हो सकता है उसको कहते हैं मैग्नेटाइजिंग मटेरियल। तो लिखिए, when a magnetic material is placed in a magnetic field, in a magnetic field a magnetism is induced in it. When a magnetic material is placed in a magnetic field, a magnetism या केवल मैग्नेटिज्म लिखिए, is induced in it. ये आप जानते हैं कि किसी मटेरियल को अगर हम magnetic field में रखते हैं तो उसके अंदर मैग्नेटिज्म इंड्यूस्ड हो जाता है। इंड्यूस्ड वर्ड क्यों यूज किया? क्योंकि हमने, नहीं नहीं सुनिए, हमने अगर इस सब्सटेंस में एक मैग्नेट छुआ दिया और एक होता दूर से हमने रखा, magnetic field केवल है और इस फील्ड के अंदर इसको ले गए, तब मैग्नेटाइज होना एक अलग चीज होती है। इसको टच करा दो और इसको मैग्नेटाइज कर दो, ये एक तरीका दूसरा होता है। इंडक्शन में क्या होता है, मैग्नेट छूता नहीं उसको, मैग्नेट दूर रहता है, उसके चारों ओर एक फील्ड क्रिएट होता है और उसकी हेल्प से ये मैग्नेटाइज हो जाता है। ठीक है, तो क्या लिखा, when a magnetic material is placed in a magnetic field, magnetism is induced in it. Paragraph change करके लिखिए, the magnetic field, the magnetic field that exists in vacuum, magnetic field that exists in vacuum and induces magnetism, and induces magnetism is called magnetizing field, is called magnetizing field, magnetizing field. Bar bar example solenoid का लिया जाएगा, ठीक है। Is called magnetizing field and given by, देखो प्रोसेस समझाया, पहला आप चाहो तो स्टेटमेंट ना लिखो कोई दिक्कत नहीं, वो तो समझाने के लिए लिखा गया कि किसी भी मैग्नेटिक मटेरियल को अगर magnetic field में रखा जाता है तो वो मैग्नेटाइज हो जाता है, ठीक है। दूसरा क्या कहा गया, वैक्यूम में जितना magnetic field अवेलेबल है उस सब्सटेंस को मैग्नेटाइज करने के लिए उसको हम कहते हैं magnetising field या इंड्यूस्ड magnetising field, मैग्नेटाइजिंग करने के लिए अवेलेबल फील्ड। आप सुनिए, सोलेनाइड ने कितना मैग्नेटिक बनाया, इतना बनाया ना, लेकिन भाई आप तो दूर से उस सोलेनाइड के अंदर से रखे हो मटेरियल, तो जैसे ही इस कॉइल ने magnetic field एन आई बनाया, जैसे ही बाहर निकलेगा वैसे मीडियम क्या करेगा, उसको कम कर देगा, उसकी परमेबिलिटी ऊंची होती है। तो यानी कि आपको अवेलेबल कितना होगा, म्यू नॉट एन आई, इतना अवेलेबल होगा, और इसी को कहते हैं वैक्यूम के लिए है, इसलिए इसको बी नॉट कहा गया। समझ में आई बात? B naught is equal to mu naught N I. ये सब एग्जाम्पल सोलेनाइड का दिया जा रहा है, ठीक है, क्योंकि जनरल मैग्नेट में कोई ऐसा चीज़ होती नहीं टर्म्स जिसको हम एक्सप्लेन करें, तो ये म्यू नॉट एन आई हो गया। नोट करिए इसको। Where mu naught is what? Mu naught is permeability of free space. तो लिखिए where mu naught is permeability of free space, I is the current in the solenoid, mu naught is the permeability of free space, I is the current in the solenoid and N is the number of turns per unit length. समझ में आ गई बात? अब लिखिए मैग्नेटिक इंडक्शन, मैग्नेटिक इंडक्शन या मैग्नेटिक इंडक्शन ना लिखिए, एक नोट लिखिए, ज़्यादा ठीक होगा। एक नोट लिखिए, एक नोट लिखिए, उससे अपने आप एक फार्मूला बनने जा रहा है, इसी के हेल्प से बनाएंगे। अब बुक में हो सकता है आगे पीछे दिया हो, हमको जो पहले बताना है उसको पहले बता रहे हैं, जो बाद में है बाद में बता रहे हैं। अब जरा समझिएगा, एक सोलेनाइड है, एक स्प्रिंग होती है, जितना समझ में आप तो समझिएगा। एक स्प्रिंग है, एक सोलेनाइड है, उसमें करंट फ्लो कराई, उसके अंदर एक magnetic field क्रिएट होगा। डायरेक्शन क्या होगी? ये करंट, ये magnetic field. आपने उस सोलेनाइड के अंदर एक मटेरियल रख दिया ऐसे, आप ना भी रखो मटेरियल तभी उसके अंदर magnetic field तो है। आपने उसके अंदर एक मटेरियल रख दिया, मटेरियल में क्या होगा, जो magnetic field है वो उस मटेरियल के अंदर से पास होगा। वो मटेरियल का क्या करेगा, वो मटेरियल के एटम्स को अपनी डायरेक्शन में अलाइन करने की कोशिश करेगा। ये डिपेंड करता है उसके एटम्स कितना अलाइन हो जाएं, ये डिपेंड क्या करता है कि उसके एटम कितना अलाइन हो जाएं। अलाइन होने का मतलब क्या होता है कि उसके इलेक्ट्रॉन एक डायरेक्शन में चलना, एक छोटा सा करंट लूप बनाना शुरू करते हैं सेम डायरेक्शन की, कि सब सभी लूप की magnetic field की डायरेक्शन सेम हो जाए। तो एक magnetic field उसके इलेक्ट्रॉन के अलाइनमेंट की वजह से भी तो क्रिएट होगा।
भाई सोलेनाइड का magnetic field तो था ही, हम जो बता रहे हैं वो तो आप सुन ही रहे हो, लेकिन दिमाग प्रोसेस कर रहा है नहीं कर रहा है, ये आपका अंदर का जो इलेक्ट्रॉन्स है उस पर डिपेंड करता है। आप इस फील्ड में रखे हुए हैं, हम सोलेनाइड है, हमने इतना magnetic field क्रिएट कर रखा है, लेकिन मीडियम में जैसे बाहर निकला वैसे मीडियम ने परमिबिलिटी के हिसाब से उसको कट कर दिया, आप तक पहुंचा ये इतना magnetic field अवेलेबल है इस एरिया में आपको मैग्नेटाइज करने के लिए, ठीक है। आप पढ़ो, चाहे दिमाग लगाओ चाहे ना लगाओ, लेकिन इतना मटेरियल, इतना magnetic field आपके अंदर से गुजरेगा। अब उस जो एटम्स रखा हुआ, जो वो एक, एक मेटल रखा आपने, उसके एटम्स भी तो लाइन होंगे magnetic field की डायरेक्शन में, उसकी खुद की तो करंट फ्लो होगी, उसका खुद का magnetic field होगा, तो उसको कहेंगे मटेरियल मैग्नेटिज्म। क्या कहेंगे? तो एक नोट लिखिए, when a magnetic material is placed inside the solenoid, when a magnetic material, मतलब ऐसा मटेरियल जो मैग्नेटाइज हो सके, when a magnetic material is placed inside the solenoid, then due to the magnetic field या due to the magnetic induction, जो भी आप कहें, due to the magnetic induction a surface current flows in the material. A surface current, क्या, क्या छूट गया? When a magnetic material is placed inside the solenoid, then due to the magnetizing field, a surface current flows in the material given by IM. इसको किसे इंडिकेट करते हैं? IM से।
ये तो मैग्नेटिक इंडक्शन है कि magnetising field
magnetising field को ही मैग्नेटिक इंडक्शन भी कह सकते हैं, वही इंड्यूस करता है, ठीक है। अब surface current flow, IM flows in the conductor, so, so this current induces a magnetic field inside the material. This current induces, this current induces a magnetic field inside the material. क्या छूट गया बताइए? This current induces a magnetic field inside the material given by BM is equal to, सुनिए ध्यान से भाई, मटेरियल तो आपने किसके अंदर रखा हुआ है? सोलेनाइड के अंदर रखा है ना। सोलेनाइड इसको मैग्नेटाइज, इसको मैग्नेटाइज कैसे कर रहा है? उसके अंदर magnetic field क्रिएट हो रहा है, तो जितने टर्न उस सोलेनाइड में है उतने ही तो टर्न इस, इसके ऊपर लिपटे हुए हैं। तो ये होगा mu naught N I, mu naught N I, लेकिन आई कौन सा होगा? I am, ठीक है। अब जरा देखिए ध्यान से, जब आपने इस मटेरियल को सोलेनाइड के अंदर रखा तो उसके अंदर से एक magnetic field पास हुआ, कौन सा?
ये वाला बी नॉट वाला जितना अवेलेबल था। इस magnetic field ने क्या कहा कि भाई तुम भी पढ़ा करो यार, चलो यार तुम भी करंट फ्लो करो एक डायरेक्शन में, काहे इधर उधर करंट फ्लो कराते हो, नहीं कराएंगे फिर। अरे यार फ्लो कराओ एक तरफ, नहीं कराएंगे, जाओ ना कराओ। ये कौन से मटेरियल हैं? ये नॉन मैग्नेटिक मटेरियल हैं। लेकिन ये मटेरियल कैसा था? तो ये वाला magnetic field जो इसके अंदर से एंट्री किया, तो इसके इलेक्ट्रॉन से क्या बोला कि आप करंट तो फ्लो ही करा रहे हो भाई, इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, ऑर्बिटिंग तो कर ही रहे हो ना, लेकिन किधर कर रहे हो, अलग अलग डायरेक्शन में कर रहे हो। तो इससे बेहतर क्या है, आप एक डायरेक्शन में चलना शुरू करोगे। तो ये magnetic field क्या करता है, इसके इलेक्ट्रॉन को अलाइन कर देता है। अब जितना कर पाए, अगर मान लिया इसमें एक हज़ार एटम है, हो सकता है एक हज़ार के एक हज़ार एटम अलाइन हो जाए, हो सकता है पचास हो जाए, ये भी हो सकता है। तो जितने अलाइन हो गए उनकी वजह से एक करंट दिखेगी आपको। भाई किसी भी मटेरियल के चारों ओर इलेक्ट्रॉन तो चक्कर लगाते हैं ना उसके न्यूक्लियस चारों ओर, लेकिन क्या करंट आपको दिखती है? क्यों नहीं दिखती? क्योंकि नेट करंट उसमें जीरो होती है। लेकिन अगर उसमें एक हज़ार में से पाँच सौ इलेक्ट्रॉन एक डायरेक्शन में चलना शुरू कर दें तब तो करंट दिखेगी। एक हज़ार के एक हज़ार शुरू कर दें तो अच्छी बात है। तो जो करंट दिखने लगी वो कौन सी है? I am. तो इसकी वजह से ये magnetic field क्रिएट हुआ। तो उस मटेरियल के अंदर नेट magnetic field कितना होगा? इतना प्लस इतना नहीं होगा। तो net magnetic field, net magnetic field inside the material, inside the material B is equal to B naught. एक एक स्टेप समझते जाओ, वो ना पौड़ी पौड़ी चढ़ते जाओ, जय माता दी कहते जाओ, समझ में सब कुछ आ जाएगा। अगर आपने जरा सा भी मिस किया तो दिक्कत करेगा इसमें। अच्छा एक सेकंड, इसको जरा सा एक चीज़ और चेंज कर लीजिए। इसको हम mu naught times of H लिख सकते थे, अगर इसको चाहते तो म्यू नॉट टाइम्स एच लिख सकते हैं ना, इसको लिखा जाता है। तो नहीं, ये फार्मूला क्या बनेगा, mu naught N I plus mu naught N I M, mu naught. तो हम यहाँ से म्यू नॉट कॉमन ले लेते हैं और हम चाहें तो इसको N I plus N I M लिखा रहने दो, फिर कुछ और बताना चाहते हैं फिलहाल। अच्छा ऐसे लिखा रहने दो, अभी कुछ और बाद में बताएंगे। एक, एक चीज़ और बतानी, ये क्या हो गया है, H plus N I M. इसको बाद में कुछ और चेंज करेंगे, अभी फिलहाल नहीं चेंज कर सकते, ये नोट कर लीजिए। समझ में बात आ रही है, यहाँ तक पहुँच गए। अभी ये क्या लिखा हो बाद में बात की जाएगी, कुछ और भी ये लिखा हुआ है, नोट करिए। Intensity of magnetization, intensity of magnetization, magnetization. देखो ध्यान से, हमने दो मटेरियल लिए, एक मटेरियल लिया ये दिख रहा है, और एक मटेरियल लिया ये।
हमने कहा कि इसके 10 मॉलिक्यूल अलाइन हो गए, जब हमने इसको magnetic field रखा इसके 10 अलाइन हो गए, ठीक है, इसके 10 हुए हैं और इसके 12 हुए हैं, ठीक है, उल्टा बोल दीजिए, इसके 5 हुए हैं, इसके 10 हुए हैं, इसके कितने एटम अलाइन हुए हैं? 5, इसके कितने हुए? 10 हुए हैं। तो किसका magnetic field किसमें ज़्यादा है? तो इसका लग रहा है ना आपको, लेकिन आपने ये नहीं ध्यान दिया कि जिसके 5 हुए हैं वो इतना बड़ा था, इतने एटम में से 5 एटम अलाइन हो गए और इतने एटम में से 10 एटम अलाइन हुए। तो ओवरऑल देखोगे तो पता चला उसमें कितने एटम थे, उसमें 20 थे और 20 में 5 अलाइन हो गए, इसमें 1000 थे उसमें से 20 अलाइन हुए। तो एक्चुअली में मैग्नेटाइजिंग किसका ज़्यादा हुआ? छोटे वाले का हुआ है ना। तो यानी कि अगर मैं इसका मैग्नेटिक मोमेंट आपसे कह दूं, इसको मैग्नेटिक मोमेंट कहते हैं ना, इसका मैग्नेट बड़े वाले का मैग्नेटिक मोमेंट दे दूं और छोटे वाले का मैग्नेटिक मोमेंट दे दूं, ठीक है, जिसमें कि हमने 5 और 10 बताया, तो ये कंपेरिजन ठीक नहीं है। तो हम क्या करेंगे, हम कहेंगे जिसमें 10 मॉलिक्यूल अलाइन हुए थे उसका मैग्नेटाइजिंग मोमेंट कम है, क्योंकि उसके 10 ही एटम अलाइन हुए हैं, उसमें 1000 एटम थे, और छोटे वाले में 10 एटम्स थे, उसमें 5 अलाइन हो गए, 50% हो गए। तो हम क्या करेंगे, इसका magnetic moment per unit volume निकालेंगे, यूनिट वॉल्यूम निकालेंगे, उससे कंपेयर हो जाएगा।
मोमेंट कैसा है मैग्नेटिक मोमेंट?
देखो मैग्नेट जरा समझिएगा, एक करंट लूप होता है, करंट लूप अगर उसमें I current loop है, I current उसमें फ्लो हो रही है, उसका एरिया ए है, तो आई इंटू ए क्या होता है? डायपोल मोमेंट होता है ना, मैग्नेटिक मोमेंट, उसी डायपोल मोमेंट की हम बात कर रहे हैं। तो dipole moment per unit volume ये होता है intensity of magnetization, कितना इंटेंसिटी से वो मैग्नेटाइज हुआ। नहीं समझे? फिर समझिएगा, हम मैग्नेट सोलेनॉइड ने कितना magnetic field क्रिएट किया, वो उसकी इंटेंसिटी थी, वो एच थी। कितना मार्केट में अवेलेबल, मतलब मीडिया में अवेलेबल हुआ, वो म्यू नॉट एन आई हुआ। मटेरियल कितना मैग्नेटाइज हुआ, तो एक छोटा सा 50% हो गया, एक बड़ा सा 10% हो गया। इसके 50% में 5 मॉलिक्यूल थे, 10 में से 5 हो गए, इसमें 1000 में से 20 हो गए। तो छोटे वाले का मैग्नेटाइजेशन ज़्यादा हुआ है बड़े वाले का? छोटे वाले का हुआ, जबकि उसमें तो 5 ही हुए थे, बड़े वाले में 10 हुए थे। लेकिन गड़बड़ ये था कि परसेंटेज के हिसाब से तो कितना इंटेंसली वो मैग्नेटाइज हुआ, हुआ उसको कहते हैं इंटेंसिटी ऑफ। आपने 5 सवाल बताए, सामने वाला बहुत सारे लगा लाया, टिक नहीं टिक नहीं, मतलब क्वेश्चन लगा लाया। तो यानी कि पर यूनिट वॉल्यूम कितना वो मैग्नेटाइज हुआ उसको कहते हैं intensity of magnetization. तो डेफिनेशन लिखिए, पहले इसको कहानी लिखिए थोड़ी। When a magnetic material, when a magnetic material is placed in a magnetizing field, when a magnetic material is placed in a magnetizing field, it gets magnetized. ये केवल बैकग्राउंड कहानी लिखाई जा रही है, इसका मतलब समझाया जा रहा है। इसको आप चाहो तो डेफिनेशन में लिखो, चाहो तो ना लिखो। It gets magnetized. Paragraph change कर लिखिए, the magnetic moment, the magnetic moment, the magnetic moment developed per unit volume, the magnetic moment developed per unit volume of a material, the magnetic moment developed per unit volume of a material placed in a magnetizing field, placed in a magnetizing field per, uh, field is called intensity of magnetization और magnetization. केवल मैग्नेटाइजेशन भी कर सकते हैं और मैग्नेटाइजेशन और magnetization, and given by, given by capital M से इसको डिनोट करते हैं। हमने क्या कहा, magnetic moment per unit volume. Magnetic moment का इंडिकेशन क्या होता है, स्मॉल एम, स्मॉल एम और वॉल्यूम को वी, तो ये given by capital M is equal to small M upon volume, ये इसका फार्मूला होता है। ठीक है, अब जरा इससे एक फार्मूला बनाने जा रहे हैं, नोट लिख दीजिएगा, इसी में हम बनाने जा रहे हैं फार्मूला, अपने आप समझ में आ जाएगा आपको हम क्या बना रहे हैं। देखिए capital M is equal to, सावधान, अपने आप आप आंसर निकाल लोगे। स्मॉल एम क्या है, स्मॉल एम क्या है, हम्म, मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट का फार्मूला क्या होता है,
I into A.
I into ए होता है ना। तो आप सर सुनिए ध्यान से, आई इंटू ए मतलब कितनी करंट उसमें फ्लो हो रही है, क्या इसमें I current flow हो रही है? ये तो एक सोलेनाइड के अंदर रखा था ना, सोलेनाइड में जितनी करंट फ्लो हो रही है उतनी ही इसमें फ्लो हो रही है, तो इसमें करंट कितनी फ्लो हो रही है, एन आई, आई बोले तो कौन सी current, I M into A, ठीक है। इसमें लेंथ एन क्या है,
And a number of turns per unit.
यानी number of turns per unit volume, यानी आपने जो मटेरियल रखा है ना उसमें जो नंबर ऑफ टर्न्स लिखे हैं वो कितने लिखे हैं, स्मॉल एन, यानी कि आपने इसकी कितनी लेंथ ली है, एक मीटर।
Per unit.
अगर, अगर आप पूरे मेटल की बात करते तो बहुत सारे टर्न्स हो जाते हैं ना, तो आपने इसकी लेंथ क्या रखी है, यूनिट लेंथ ही है ना, पक्की बात है ना। तो यानी कि अगर हम वॉल्यूम लिखेंगे तो वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है,
A into L.
हैं, है एरिया इंटू, अरे एक्चुअली में एल गड़बड़ा जाता है ना, एरिया इंटू लेंथ। तो एरिया और लेंथ आपने क्या लिया है इसकी, वन लिखी है ना, तो ए ए कैंसिल हो जाएगा ना, तो इसको एन इंटू I am लिखा जा सकता है। तो मैग्नेटाइजेशन का एक फॉर्मूला क्या बना, एन इंटू I am. अब जरा सावधान, पीछे एक फार्मूला भी थोड़ी देर पहले हमने बताया कि अगर किसी मटेरियल को, सुनिए ध्यान से, सोलेनाइड के अंदर ना भी रखो, सोलेनाइड में करंट फ्लो कराओ, तो सोलेनाइड में कितना magnetic field क्रिएट होता है, mu naught N I solenoid में। और अगर मटेरियल को भी रख दोगे तो उसके अंदर कितना क्रिएट हो जाएगा, mu naught N I M. Total कितना हो जाएगा, ये टोटल magnetic field क्रिएट हुआ था, इसकी वैल्यू क्या थी, इसकी वैल्यू क्या है, कैपिटल एम, एम दो है, हाँ, तो यानी कि म्यू नॉट कॉमन लिया, ये capital H plus capital M, capital M बोले तो पर यूनिट वॉल्यूम, भाई ये क्या स्मॉल एम क्या होता है, magnetic dipole moment. Magnetic dipole moment का मतलब क्या हुआ, देखिए एक करंट ऐसे, एक इलेक्ट्रॉन ऐसे घुमा, एक करंट लूप बना, तो हमने कहा इधर से देखो अपनी तरफ से करंट की डायरेक्शन क्या है, हमारी तरफ से देखो, तो यानी कि अभी हमने क्या कहा था कि अगर करंट ऐसे फ्लो हो रही है तो यहाँ पर कौन सा पोल बनेगा मैग्नेट का, साउथ पोल, और ये कौन सा वाइज दिख रहा है, और अगर करंट ऐसे फ्लो हो रही है तो आपने वो एक ये इलेक्ट्रॉन घूम रहा था ना, तो मान लीजिए वो किसी कॉइल में घूम रहा है, तो आपके हिसाब से कौन सा वाइज दिख रहा है, यानी आपके हिसाब से कौन सा पोल दिख रहा है, और हमारी तरफ से क्या बन गया, यानी कि जो कर, जो एक इलेक्ट्रॉन घूम रहा है अपने एक ऑर्बिट में छोटा सा, या स्पिन कर रहा है, ये छोटा मैग्नेट बना रहा है ना, एक छोटा सा मैग्नेट बना रहा है ना, तो आप मान लिया 500 इलेक्ट्रॉन है तो 500 गुना वो बन जाएगा, ठीक है, हो सकता है 500 में 500 इलेक्ट्रॉन एक डायरेक्शन में मूव करना शुरू कर दें, तो उसी को तो आप आई इंटू ए जो होता है वही तो एम होता है ना, तो स्मॉल एम क्या होता है, मैग्नेटाइजिंग मैग्नेटिक मोमेंट, और कैपिटल एम क्या होता है, पर यूनिट वॉल्यूम कितना वो मैग्नेटाइज हुआ, उसको कैपिटल एम कहते हैं। तो ये फॉर्मूला एक बनेगा जिसका आगे इस्तेमाल करेंगे, नोट करिए। हमने परमेबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस की बात नहीं की, हमने वर्ड दिया magnetic permeability. जरा समझने की कोशिश करिए, सोलेनाइड ने कितना magnetic field क्रिएट किया, एच, एच है ना, सोलेनाइड ने एच किया, ठीक है, जरूरी है उसके अंदर वैक्यूम ही हो, कोई मीडियम भी हो सकता है ना, तो अगर मीडियम है तो मीडियम, मीडियम ने क्या किया, उसको कितना कर दिया, म्यू कर दिया ना, और ये magnetic field आपको मिला मीडियम के लिए, भाई बी नॉट जो लिखते हो वो वैक्यूम के लिए होता है, मीडियम ने इतना कर दिया ना मीडियम ने, तो म्यू की वैल्यू क्या हो गई, बी अपान एच हो गई। इसी को कहते हैं magnetic permeability. समझ में आई बात?
ये म्यू नॉट जो यूज आप करते थे वैक्यूम के लिए करते थे, लेकिन उसके चारों तरफ क्या था? मीडियम था। चारों तरफ क्या था? मीडियम था। वैक्यूम का मतलब आप आइसोलेट बैठे हुए हैं, चारों तरफ कोई नहीं है, वो हम पढ़ा रहे हैं, हम magnetic field क्रिएट कर रहे हैं, लेकिन आप तक वो पूरी बात नहीं पहुंच रही है। क्यों? क्योंकि मीडियम आप तक पहुंचने नहीं दे रहा है। तो मीडियम क्या था? वैक्यूम क्या था? वैक्यूम था ना। अब क्या हुआ, आप बैठे हैं, हम बैठे हैं, मीडियम क्या है? गाना बज रहा है, काला कौवा काट खाएगा। अब मीडियम हो गया चारों तरफ। और मीडियम ने क्या किया, उसको कितना कम कर दिया, ये मीडियम की परमिबिलिटी है, वो काला कौवा वाला जो गाना है, ठीक है। तो ये भी लिखिए, डेफिनेशन लिखिए। डेफिनेशन क्या दिख रही है कि एच बी और एच का रेशियो जो होता है वो कहलाता है। लिखिए definition, the magnetic permeability of a material, the magnetic permeability of the material, the magnetic permeability of the material may be defined as, may be defined as the ratio of its magnetic induction, the ratio of its magnetic induction, मतलब कितना वो इंड्यूस्ड हुआ, कितना उसके अंदर magnetic field क्रिएट हुआ, रेशियो ऑफ क्या छूट गया, the ratio of, of its magnetic induction bracket दो capital B, capital B to the magnetic intensity capital H, to the magnetic intensity capital H, magnet, magnetic intensity capital H, ठीक है। समझिएगा, मैग्नेट ने, सोलेनाइड ने कितना दिया और कितना आपने लिया, कितना आपको मैग्नेटाइज किया, ये रेशियो आपका है। क्यों उतना नहीं लिया कि मैग्नेट ने प-, जो मीडियम है उसने परमिट नहीं किया, गड़बड़ कर दिया। तो ये मैग्नेटिक परमिबिलिटी है। इसके यूनिट की बात करते हैं, यूनिट की बात करते हैं। magnetic field की यूनिट क्या होती है? टेस्ला। और एच की यूनिट क्या दिख रही है? एन आई है ना?
N ampere
नहीं, एच क्या है वैसे,
N I
एन क्या है?
number of turns per
पर मीटर, एम्पियर पर मीटर, एम्पियर नहीं, वो एन में गड़बड़ ना करिएगा। N is not the number of turns, N is the number of turns per metre. तो एम्पियर मीटर। अब चाहो तो इसकी डायमेंशन भी आप निकाल सकते हो, ठीक है। रिलेटिव परमिबिलिटी क्या होती है? जरा रिलेटिव परमिटिविटी याद है आपको, क्या बताया गया था?
Sir permittivity of
किसी medium, medium to the permittivity of, बस वही कर लीजिएगा। लिखिए permeability of the medium, the ratio of the, the ratio of the permeability of the medium to the permeability of free space is known as relative permeability. यह आपने परमिटिविटी में पढ़ा है।
Magnetic susceptibility, susceptibility word आपने सुना है कहीं? ससेप्टेबल इंग्लिश में नहीं सुना आप लोगों ने? अरे <laughs> हाँ, वो क्या होता है? <laughs> शुरू कर दिया, एक हफ्ते की छोड़ दी है, <laughs> मीडियम ने परमिबिलिटी कर दिया। अभी अभी सुना है। ससेप्टेबल का मतलब कोई नहीं जानता, सुनिए ध्यान से। जैसे कहीं मौसम चेंज हो जाता है, कुछ लोग बड़ी जल्दी जुकाम हो जाता है, है न? लड़कुआ लड़कुआ बहुत नाक बही रही है, कहीं थोड़ा मामा के यहाँ चला, अगर पानी बदल गया तो जुकाम होएगा, और पता चला खुद का नहीं जुकाम, दे पानी पीते रहे। मतलब हमारी बॉडी सर्दी के प्रति ज़्यादा ससेप्टेबल है, बहुत जल्दी वो सर्दी लग जाती है, ठीक है। अब कुछ लोग कितनों घुसड़ खाएं कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि थोड़ा खाए तो निपट रहे हैं, दो दिन छुट्टी लिए पड़े हैं, कोचिंगों नहीं आ रहे हैं, स्कूलों नहीं जा रहे हैं। इसका मतलब पेट उनका खाने के प्रति थोड़ा ज़्यादा ससेप्टेबल है। समझ में आया? आप तो वर्ड पकड़ में आया। कोई चीज़ सेंसिटिव है, यानी किसी मटेरियल को आपने मैग्नेट, ऐसे कुछ लड़के आते हैं, उन गार्जियन क्या कहते हैं, बड़ा इंटेलिजेंट है, जरा से बता, बता दो बस, ठीक है। और एक आते हैं कि आप मारो साले को, जूतों से मारो और बहुत डंडों से मारो, हम डंडा दीजिए भाई। एक काम बताओ, उसकी ससेप्टिबिलिटी कैसी है? गड़बड़ है, वो ससेप्टेबल नहीं है, ठीक है। अब तो लोग नहीं बताते हैं, शुरुआत में जब मोबाइल आया था तब जब गार्जियन आते थे, उनका लड़का मोबाइल चला लेता था और वो मोबाइल चला नहीं पाते थे, वो जानता था ऐसे ऐसे करता सब, मतलब गाना दो मिनट में डाउनलोड। हमने कहा पहले पूरी बात सुन ले उनसे, अब सुन लिया, नहीं लड़का इंटेलिजेंट है क्योंकि मोबाइल चला लेता है। हमने कहा हमारे यहाँ एक वो लकड़ी वाला काम कर रहा है, उसका लड़का डीजे चलाता है, गाना एक मिनट में डाउनलोड। इसलिए गाना डाउनलोड करना दिमाग चलने का निशानी नहीं होती है, ठीक है। अब तो कई आपने देखा होगा बंदरों चलावा करते इसे, इसे चला लेते हैं अपन, हैं? कुत्तों बैठा से देखा करीब पाँच से मारा थे, कई वीडियो शेयर हुआ करते हैं, ठीक है। तो ससेप्टिबिलिटी समझ में आया, किसी मटेरियल को आपने magnetic field में रखा, ठीक है, और रखते ही उसके एक हज़ार मॉलिक्यूल, या रखा आपने एक हज़ार मॉलिक्यूल में एक हज़ार मॉलिक्यूल अलाइन हो गए, तो एक में पाँच सौ हुए। इसका मतलब क्या होता है कि एक हज़ार वाला ज़्यादा ससेप्टेबल है। नहीं, आप मैं सेंसिटिव ना बोलिए तो ठीक है, लेकिन आप साइंस की भाषा में इस समझेंगे, समझ में बात। तो अब वर्ड तो पकड़ में आ गया, तो लिखिएगा, यानी कि किसी भी सब्सटेंस को magnetic field में रखने पर कितनी जल्दी कितनी ज़्यादा वो मैग्नेटाइज हो जाता है, उसका मेजरमेंट, उसकी ससेप्टिबिलिटी होती है। ये फिजिकल डेफिनेशन है फिजिक्स की भाषा में। तो पहले फिजिकल डेफिनेशन लिखिएगा, magnetic susceptibility, magnetic susceptibility measures, measures the ability of the substance, the ability of the substance The ability of the substance to take up magnetization, to take up magnetization when placed in a magnetizing field, when placed in a magnetizing field. ये तो हुआ जाकर के कि किसी magnetising field में रखने पर वो कितना ज़्यादा मैग्नेटाइजिंग, मैग्नेटाइज हो सकता है, ठीक है, वो उसका हो गया magnetic susceptibility, उसकी एबिलिटी। पैराग्राफ चेंज करके लिखिए, the ratio of the, the ratio of the intensity of magnetization, the ratio of the intensity of magnetization capital M, the ratio of the intensity of magnetization capital M, उसके ब्रैकेट में लिख दीजिएगा, to the magnetising field intensity capital H, to the magnetising field intensity capital H is known as magnetic susceptibility, is known as magnetic susceptibility and given by, अब जरा इंडिकेशन देख लीजिएगा, इसके इंडिकेशन को इधर देखो, एक्स की एक टांग टेढ़ी कर दो, एक टांग सीधी कर दो, इसको पढ़ते हैं, देखिए ये ऐसे बना ही है, मतलब इस बिल्कुल ये टेढ़ा मत करिए, ये ऐसे बनाते हैं, ऐसे हैं, देखो पढ़ते नहीं, पढ़ते हैं इसको काई, क्या पढ़ते हैं, लेकिन 75% टीचर इसको पढ़ते हैं साई, नहीं चाई नहीं है ये, कुछ लोग चाय तो है ही नहीं ये, ये काई है। एक्चुअली में ये जो मैथमेटिक्स में स्टेटिस्टिक्स जब पढ़ोगे तो वहाँ ये वर्ड आएगा। अब चाय चाय जो तो चिल्लाओ कुछ भी कहो।
केमिस्ट्री वाले चाय बनाते।
अरे केमिस्ट्री वाले ठीक है, वो चाय पढ़ा दें, ये काई है एक्चुअली में, ये मैथमेटिक्स का वर्ड है ये काई एम। इसकी यूनिट क्या होगी, यूनिट इसकी होगी एम्पियर पर मीटर, निकाल लीजिएगा अपने, एम्पियर पर मीटर इसकी यूनिट होगी। एम की यूनिट आप जानते हैं I into A, ampere metre square, और एच की अभी आप निकाल चुके हैं, ठीक है। तो समझ में आई बात, ठीक है।
परमिबिलिटी में वो।